नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक वर्ल्ड रिपोर्ट आई है 2023, Human Rights Watch की एक वर्ल्ड रिपोर्ट निकाली गई है 2023, 33वां एडिशन है ये। इस 33वें एडिशन में बोला गया है कि भारत सरकार जो है वो मानवाधिकारों का उल्लंघन कर रही है। मानवाधिकारों का कैसे उल्लंघन कर रही है? भाई कुछ नीतियां ऐसी हैं भारत सरकार की जो अल्पसंख्यकों को दबाया जा रहा है, जो सरकार से सवाल पूछ रहे हैं उनको जेल में डाला जा रहा है, उनको दबाने की कोशिश की जा रही है, पर्टिकुलर लोगों को, मीडिया पर्सन को टारगेट किया जा रहा है। ये भारतीय अथॉरिटी जो वो कर रही है, ये बात बोली गई है इस रिपोर्ट में। तो भैया किस बेस पे बोली है ये बातें, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जानेंगे कि मानव अधिकार क्या होते हैं, क्या भारत सरकार मानव अधिकारों का उल्लंघन कर रही है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है, यानी कि जो भी आपके सामने आएगा उस हर एक स्लाइड जो है आपको पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करवाई जाएगी, तो जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में जो Human Rights Watch है उसने अपनी एक वर्ल्ड रिपोर्ट 2023 33वां एडिशन निकाला और उसमें कहा कि जो भारतीय अधिकारी यानी जो भारतीय अथॉरिटी है उन्होंने 2022 के दौरान जो कार्यकर्ता हैं भारत के अंदर, यानी कि जो एक्टिविस्ट हैं, जो मीडिया पर्सन हैं, जो सरकार से सवाल उठाते हैं, सरकार के खिलाफ बोलते हैं, सरकार की नीतियों का उल्लंघन, मतलब कि नीतियों से निकाल बताते हैं कि इस नीति में ये कमी है, तो उनको दबाने के लिए अपनी कार्रवाई तेज की गई, व्यापक की गई, मतलब कि और ज़्यादा जल्दी जल्दी इनको जेल में डाला गया। कब पहले कम लोगों को टारगेट किया जाता था, अब हर एक को टारगेट किया जाने लगा। इस रिपोर्ट में ये बात बोली गई। और साथ ही साथ इस रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया जो वर्तमान केंद्रीय सत्तारूढ़ पार्टी है, यानी कि जो BJP है, ये साफ साफ से यही बात है, जो अल्पसंख्यक है, जो माइनॉरिटी है, उनको दबाने के लिए एक अब्यूसिव और डिस्क्रिमिनेटिव पॉलिसीज का इस्तेमाल कर रही है। अब ये अब्यूसिव और डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी कौन सी है इसका तो पता नहीं, लेकिन इन्होंने जरूर बोल दिया। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तो मैं आपको ह्यूमन राइट्स बता देता हूँ ये क्या है, फिर हम इसके बारे में ही बात करेंगे। ह्यूमन राइट्स देखिए वो अधिकार होते हैं जो हर एक इंसान को दिए जाने वाले अधिकार हैं, जो उससे कोई मतलब नहीं वो कौन सी जाति से आता है, वो कौन से धर्म से आता है, वो कौन से देश से आता है, उसका वंश क्या है, उसकी भाषा क्या है, उससे कोई मतलब नहीं। ये वो अधिकार रहते हैं जिसमें स्वतंत्रता होती है, किसी की गुलामी नहीं करना, किसी की टॉर्चर नहीं सहना, अपने एक्सप्रेशन को रखने की आज़ादी है, अपने ओपिनियन को रखने की आज़ादी है, उनको अधिकार है काम करने का, उन्हें अधिकार है एजुकेशन का, और भी बहुत सारे अधिकार हैं। भारत में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन भी है, और भारत में जो अधिकार हैं एक तरीके से आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दिए जाने वाले अधिकार, फंडामेंटल राइट्स हैं, और इन फंडामेंटल राइट्स की सुरक्षा करने के लिए हमारे पास कौन है? कोर्ट है। तो ये हो जाते हैं आपके सामने ह्यूमन राइट्स क्या हैं। फिर एक बार इस जो एजेंसी है इसके बारे में भी जान लेते हैं कि कौन है ये ह्यूमन राइट्स वॉच। जैसे इसका नाम है ह्यूमन राइट्स, मानव अधिकारों को देखने वाला।
ये एक अंतर्राष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल एक एनजीओ है जो बाहर बैठी ये जांच करती है कि भारत के अंदर कितने अधिकार जो हैं वो सही से पालन किया जा रहा है, उल्लंघन नहीं कर रहे। तो एक तरीके से जो एनजीओ इसकी स्थापना 1978 के अंदर हेलसिंकी, जो फिनलैंड में है, हेलसिंकी वॉच के रूप में हुई थी शुरुआत में 1978 में। शुरू में इसका उद्देश्य जो था हेलसिंकी समझौते पर जो साइन करने वाले देश थे उन देशों में इन अधिकारों के जो अगर हनन हुआ है तो उनकी जांच करना था। वर्तमान में इसका जो दायरा है दुनिया भर के 100 देशों में विस्तारित किया गया है। इसको मुख्यालय वो न्यूयॉर्क में है। हेलसिंकी समझौता एक तरीके से 1975 में हुआ था। एक सम्मेलन हुआ था, उस सम्मेलन की समाप्ति के कंक्लूजन के ऊपर हेलसिंकी समझौता किया गया था। वो जो सम्मेलन था first conference on security and cooperation in Europe, आज की डेट में इसको organisation for security and cooperation in Europe के नाम से जाना जाता है। हेलसिंकी समझौता यहाँ पर हुआ था। ये एक तरीके से फिनलैंड में हेलसिंकी जगह पे हुआ था, इसलिए इसको हेलसिंकी समझौता इसका नाम पड़ गया। इसका जो शुरुआती जो मुख्य रूप से काम जो था वो यूएसएसआर, तब यूएसएसआर हुआ करता था, आज की डेट में जिसको रूस समझा बोलते हैं, जो 15 देशों में टूट गया। उस वक्त जो यूएसएसआर है और जो पश्चिम जो ब्लॉक है उनके बीच में जो तनाव चला करता था, उसको तनाव को कम करने के लिए हेलसिंकी समझौता हुआ था। इसमें सारा यूरोप शामिल था, साथ ही साथ कनाडा, अमेरिका, ये देश भी इसके अंदर शामिल हुए थे, इन्होंने इसमें साइन किए थे। और जो इस समझौते पर साइन करने वाले जो 35 जो देश थे उन्होंने कहा था कि वो मानवाधिकारों और मौलिक स्वतंत्रता का सम्मान करने का वचन लेते हैं। तो ये हो गया आपके सामने ह्यूमन राइट्स वॉच क्या है। अब बात करते हैं इस रिपोर्ट में क्या बोला गया और इसने क्या बोला, इसने क्या निष्कर्ष निकाला है 2023 अपनी इस रिपोर्ट में। इन्होंने कहा है कि जो भारत सरकार है वो मानवाधिकारों का उल्लंघन कर रही है। कैसे? केंद्र सरकार जो है वो हिंदू बहुसंख्यक यानी कि जो हिंदू मेजोरिटी है उस उस विचारधारा को बढ़ावा दे रही है, और जो अथॉरिटी है और जो सपोर्टर है जो धार्मिक अल्पसंख्यक है, ऑब्वियसली मुस्लिम इनको बोलना था, जो अल्पसंख्यक है उनके खिलाफ भेदभावपूर्ण व्यवहार करने और कभी-कभी हिंसक कार्रवाई करने हेतु भी उकसाती है। ये खुद ये रिपोर्ट बोल रही है। इसका बेस क्या है यहाँ इन्होंने नहीं बताया, लेकिन हाँ बोल दिया कि भैया देखो हम ह्यूमन राइट्स का वॉच करते हैं, हम देखते हैं कि मानवाधिकार क्या हैं, कैसे चल रहे हैं। तो इनको दिखा कि भैया देखिए यहाँ पर जो अल्पसंख्यक है उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जा रही है, इनके पास उसका कोई बेस नहीं होता। फिर इन्होंने बोला कि जो महिलाओं के खिलाफ जो हिंसा हो रही है उसमें भी ये बहुत भेदभावपूर्ण नीति अपनाते हैं, जैसे कि जो बिल्किस बानो जो है बलात्कार के जो दोषी उनको रिहाई दे देना, इन्होंने इसका हवाला दे दिया। फिर भाई साहब एक और मुद्दा उठा लेते हैं, उन 370 जो आर्टिकल जो जम्मू कश्मीर से हटा लिया गया था, फिर उसके बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूनियन टेरिटरी बना गई थी। 3 साल बाद भी सरकार ने दोनों यूनियन टेरिटरीज में स्वतंत्रता से किसी को घूमने या फिर शांतिपूर्ण संगठन बनाने की इसके ऊपर पाबंदी लगा रखी है, ये बात इस रिपोर्ट में बोली गई है। साथ ही साथ इन्होंने बोला जो अथॉरिटी है वो क्या कर रही है, जो पत्रकार हैं, जो मीडिया पर्सन है, जो एक्टिविस्ट है, उनको मनमाने ढंग से हिरासत में लेने के लिए कुछ एक्ट लागू कर रखे हैं, जैसे Jammu Kashmir public safety act, एक यूपी यूएपीए जिसको हम बोलते हैं अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, इन सब चीज़ों का वो इस्तेमाल कर रही है। और साथ ही साथ इस भाई साहब ने अपनी इस रिपोर्ट में ये भी बोल दिया इस कश्मीर घाटी में जो अल्पसंख्यक हिंदू हैं, सिख समुदाय है, उनके ऊपर भी संदिग्ध आतंकवादी हमलों का भी उजागर किया। मेन अगर आप देखें तो इन्होंने ये नहीं बोला कि जम्मू कश्मीर में कैसे डेवलपमेंट किया जा रहा है, वहाँ पर कितना पैसा खर्च किया गया है, वहाँ पर टूरिज्म को कितना बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि वहाँ के लोगों को काम मिले। अब न्यूज़ नहीं आती वहाँ पर पत्थर फेंकने की, अब न्यूज़ नहीं आती वहाँ पर अलगाववादी की। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें हो रही हैं, लेकिन इसको उससे कोई मतलब नहीं है। खुद पाकिस्तान आज रो रहा है, वो खुद ये बात बोल रहा है कि उन्होंने भारत से लड़ाई करके या भारत से अलग होकर पाया ही क्या है, गरीबी और सिर्फ और सिर्फ आतंकवाद। लेकिन भारत इतना आगे बढ़ रहा है, कईयों को होता है ना कि किसी दूसरे देश को, किसी होता है ना पड़ोसी देश को, या फिर कोई किसी को देखकर खुश नहीं होता, वो आगे बढ़ रहा है, सेम इसी का वो हाल है। इनका निष्कर्ष किस बेस पे निकला इन्होंने ये नहीं बताया, लेकिन हाँ जो न्यूज़ ऊपर ऊपर चल रही है उसी के आधार पे ये सब चीज़ें वो बोल दी जाएंगी। इस देश में मैं भी रहता हूँ, मैं भी न्यूज़ पढ़ता हूँ, लेकिन मुझे तो ऐसा कहीं पर भी ऐसा भेदभाव नीति नहीं लग रही मुझे। तो अब इसके अलावा इन्होंने कुछ निर्णय हैं उनका स्वागत जरूर किया है। इन्होंने कहा है कि देखिए भारत के जो सर्वोच्च न्यायालय है उनके द्वारा कुछ कदम जो उठाए गए हैं हम उनकी सराहना करते हैं। जैसे जो कॉलोनियल रूल थे उनका जैसे राजद्रोह कानून चला करता था उनके उपयोग पर रोक लगा दी। एक जो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग थी उन्होंने सभी महिलाओं के गर्भपात का अधिकार दिया था, शायद 21 वीक तक का जो अबॉर्शन का अधिकार दिया गया था, चाहे वो कोई भी हो, समान लिंग वाले युगल या एकल माता पिता और अन्य परिवार के शामिल करने हेतु परिवार की परिभाषा को व्यापक बनाने वाले सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय का भी उल्लेख किया। इन सब चीज का इन्होंने स्वागत किया, लेकिन साथ ही साथ इन्होंने कहा देखिए हम खुश नहीं हैं क्योंकि अभी भी मुस्लिम छात्राओं के हिजाब पहनने का जो अधिकार है वो सर्वोच्च न्यायालय ने कोई निर्णय पे नहीं पहुंचा है। बावजूद इसके कि इन्होंने अपनी एक डेफिनेशन दी है कि एक जो स्कूल है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी यह बात लिखी गई है, आप अगर उसको पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है जहां पर अगर बात होती है इंडिविजुअल की या एक अथॉरिटी की, तो अथॉरिटी के जो अधिकार है वो ज़्यादा हावी होते हैं। तो ये बात बोलेंगे तो स्कूल में स्कूल की ड्रेस पहनी जाए, ये खुद कोर्ट ने बात बोली थी ताकि वहां पर सब एक समान लगे। लेकिन ये बेचारे उस चीज़ को डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं अपनी बात को ऊपर रखना है या फिर कहेंगे माहौल जो है वो अलग तरीके अपनी दिशा में लेके जाना है। अब बात कर लेते हैं भारत में मानवाधिकारों की जो पहल है वो क्या है। देखिए संविधान जो प्रोविजन है संविधान के अंदर फंडामेंटल राइट्स आते हैं हमारे सामने 14 से लेके 32 तक। अगर किसमें से किसी का भी उल्लंघन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट का सीधा दरवाजा खड़खड़ा सकते हैं। आपकी उन अधिकारों की रक्षा करने के लिए कोर्ट है आपके पास। राज्य के नीति निर्देशक यानी कि directive principle of state policy जिसको हम बोलते हैं, 36 से लेके इक्यावन तक ही आते हैं। इसमें सामाजिक सुरक्षा का अधिकार आता है, काम का अधिकार आता है, रोजगार चयन का अधिकार आता है, बेरोजगारी के विरुद्ध सुरक्षा, समान काम, समान वेतन, इन सब के अधिकार आते हैं। मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, मुफ्त कानूनी सलाह का अधिकार, ये शब्द शामिल है हमारे सामने directive principle of state policy में। एक हमारे सामने स्टैच्यूटरी सपोर्ट भी है। यहाँ पर हमारे सामने Protection of human rights act 1993 में, जिसको 2019 में अमेंडमेंट करके NHRC national human rights commission के रूप में स्थापित कर दिया गया था। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भी हमारे देश की भूमिका है, जैसे भारत ने मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा यानी कि universal declaration of human rights, इसमें भी एक्टिव रूप से पार्ट ले रखा है। और भारत ने international covenant on economic, social and culture rights, इसके अलावा international covenant on civil and political rights, इसका भी अनुसमर्थक किया है। अब क्या-क्या रिपोर्ट्स निकलती हैं उसको भी हम जान लेते हैं। देखिए, भारत 2021 पर मानवाधिकार रिपोर्ट जो अमेरिका विदेश विभाग द्वारा निकाली गई, freedom in the world 2021 report America स्थित फ्रीडम हाउस द्वारा निकाली गई, democracy report university of Gothenburg Sweden में जो है वीडेम इंस्टीट्यूट द्वारा निकाली गई। ये सब जो है अब हमारे देश के ऊपर रिपोर्ट निकालने वालों के इन्होंने ठेका उठा रखा है और अपने मन चाहे रिपोर्ट से निकाल भी देते हैं, इनका कोई बेस नहीं होता। लेकिन इन सब चीज़ों को अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं एक सेलेक्टिव इन्होंने रिपोर्ट निकाली है। खैर, इस चीज़ को कवर करना जरूरी था, तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो ये टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आ गया होगा तो मुझे कैसे समझाएंगे, तो बेशक लाइक करके ही समझा सकते हैं। नीचे कमेंट सेक्शन ओपन है, कमेंट करके भी आप बता सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ ज़्यादा पसंद आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.